Welcome to V classes guys. दोस्तों आज हम लोग फिर से देखने वाले हैं Top 15 questions जो synonyms and antonyms का पार्ट्स होता है। मैं आपको बता दूं दोस्तों कि आज जो है वो 5000 क्वेश्चन सीरीज़ का पार्ट थर्ड होने वाला है। और ये जो दोस्तों प्रीवियस प्लस Expected questions हैं, आप यकीन मानो आपके एग्जाम्स में जो है यहाँ से क्वेश्चंस आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। आप ज़रूर देखो इस सेशन को, आपके लिए बहुत ही यूज़फुल रहने वाला है। मैं आपको बता दूं दोस्तों कि ये ना केवल सीजीएल के लिए है, ऑल ओवर SSC exams में जितने भी एग्जाम्स होते हैं, जितने भी डिपार्टमेंट में एग्जाम्स हैं दोस्तों, जैसे chsl है, ldc है, deo है, mts है, स्टेनो है, उन सब के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है ये सेशन। तो आप शुरू से अंत तक जरूर देखना, ठीक है। तो जो भी मेरे चैनल पर नए हैं वो लाइक से सब्सक्राइब कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है, ताकि जो है दोस्तों मैं जो भी वीडियोस को अपलोड करूँ वो आप तक सबसे पहले पहुँच सके और जो है आप एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन अच्छे से कर सको, ठीक है। तो चलिए हम लोग, अ, स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को विदाउट लेट। और सबसे पहले जो है डायरेक्शन को पढ़ लेते हैं, ठीक है। देखिए डायरेक्शन जो है पहले दोस्तों, अ, 1 टू 5, अ, दोस्तों, और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि, अ, जो आपको, अ, पार्ट 1 और पार्ट 2 देखना है दोस्तों, पार्ट 1 और पार्ट 2 देखना है तो आप मेरे वीडियोस के इंडिया स्क्रीन में देख सकते हो, या तो फिर चैनल के प्ले, plalist में जाकर आप, अ, इस वीडियोस को देख सकते हो। हमने बहुत सारे, अ, एग्ज़ाम्स के लिए, अ, सिलेबस को टॉपिक वाइज कवर की है, जैसे कि स्टेट एग्जाम्स हो गया, एसएससी हो गया, रेलवेज हो गया। तो आप यहाँ पे जो है हमारे चैनल के plalist में जाकर आप जो है, अ, किसी वीडियोस को देखोगे तो आपके लिए बेनिफिट होगा, अगर आप जनरल कॉम्पिटिटिव एग्जाम से रिलेटेड आप तैयारी करते हो तो। तो चलिए दोस्तों हम लोग जो है पहले डायरेक्शन को पढ़ लेते हैं, ठीक है। 1 टू 5 क्या करना है अपने को कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि बेस्ट एक्सप्रेस है, that mean जो है अपने को synonyms को कवर करना है, ठीक है। synonyms बताना है रिकैप्चुलेशन का। अब जो पहला क्वेश्चन देख सकते हो रिकैप्चुलेशन, इसका मतलब होता है आवृत्ति या संक्षेप, ओके। और दोस्तों मैं जो हूँ, अ, सारे ऑप्शन जितने भी आप ऑप्शन देखते हो इसका जो है मैं, अ, इसका मीनिंग भी बताता हूँ, ठीक है। और कुछ synonyms antonyms का पार्ट भी होता है दोस्तों, और कुछ इमेजिन जो है इमेजिनेशन के, अ, द्वारा भी मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। तो देखिए मैं जो है ज़्यादा कुछ नहीं बोलना चाहता, बस मैं ये क्वेश्चन का आंसर बताना चाहता हूँ, ठीक है। देखिए पहला जो क्वेश्चन है दोस्तों रिकैप्चुलेशन, इसका मतलब होता है आवृत्ति या संक्षिप्त, ओके। बात करते हैं ऑप्शन पर नजर डालते हैं तो इंट्रोडक्शन, इसका मतलब होता है परिचय या भूमिका, ओके। कैप्चर की बात करते हैं, इसका मतलब होता है कब्जा या पकड़ना, ठीक है। विड्रॉल का मतलब होता है निकासी या वापसी करना, आप जानते हो। रिकॉल का मतलब होता है याद करना, ठीक है, एज यू नो दैट। तो ये सब सारे के सारे क्वेश्चंस, अ, जो है वर्ड्स जो है दोस्तों ये नॉर्मल है, ठीक है। ऐसे ऐसे ही जो क्वेश्चंस है आपके सीजीएल में भी आने वाले हैं, आप याद रखो। तो इसका जो राइट आंसर होने वाला दोस्तों वो डी ऑप्शन देख सकते हो, ठीक है। डी ऑप्शन है रिकॉल, रिकॉल जो है दोस्तों रिकैप्चुलेशन का राइट synonyms हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। और बात करते हैं कुछ synonyms की, तो फ्रीक्वेंसी हो जाएगा, रिकैप हो जाएगा, ठीक है, रिकैप्चुलेशन है, रिकरेंस है, ठीक है, रिपीटिशन है और रीप्रिंट है। कुछ एंटोनिम्स की बात कर ले दोस्तों तो स्ट्रेट है, डिलीवर है और प्रोपाउंड है, ठीक है।
तो ये सारे के सारे रिकैप्चुलेशन के synonyms और antonyms थे, ठीक है। और ये पिक्चराइजेशन जो हमने किया हुआ दोस्तों, इससे आप इमेजिन करके आप अच्छे से इसको रिमाइंड कर सकते हो, ठीक है। चलिए सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं। तो ये सेकंड क्वेश्चन जो है दोस्तों कंप्लेसेंट, कंप्लेसेंट का मतलब होता है आत्मसंतुष्ट या प्रसन्न, ठीक है। ऑप्शन पे नज़र डालते हैं तो सेटिस्फाइड, इसका मतलब होता है संतुष्ट, as you know that. Recommend, recommend का मतलब होता है अनुशंसा करना। अवेटिक का मतलब होता है विनोदपूर्ण, ठीक है। कंफ्यूज का मतलब होता है भ्रमित करना, ठीक है। दिग्भ्रमित आपने सुना, उसने मेरे को कंफ्यूज कर दिया। तो ये सब नॉर्मल वर्ड्स हैं। देखिए कुछ synonyms की बात करते हैं दोस्तों, तो इससे पहले जो है मैं आपको आंसर बताना चाहता हूँ। देखिए ऑप्शन जो होने वाला है राइट synonyms की बात करें दोस्तों, तो यहाँ पे ऑप्शन देखते हो सेटिस्फाइड, इसका मतलब होता है संतुष्ट। तो कॉम्प्लेसेंट का भी मतलब प्रसन्न करना या आत्मसंतुष्ट ही होता है, ठीक है। तो सेटिस्फाइड जो है दोस्तों राइट synonyms होने वाला है कॉम्प्लेसेंट का, ओके। अब बात कर लेते हैं कुछ और synonyms जो है, अनदर synonyms की बात कर लें तो ग्लैड है, है ना, चेयरी है, कंप्लेसेंट है, हिलेरियस है, चीयरफुल है और जॉली है, ठीक है। ये synonyms थे कंप्लेसेंट के। कुछ antonyms की बात कर लें तो अनहैप्पी है, अनश्योर है, कंसर्न्ड है, डिसकन डिसकंटेंट है, ठीक है, और डिससेटिस्फाइड, ओके। और यहाँ पे आप पिक्चर देख सकते हो जब ये सेटिस्फाइड हैं, जैसे कि आ, बहुत सारे स्टेट्स में क्या होता है कि एनजीओज़ और जब योजनाएं बहुत अच्छे तरीके से काम करती हैं, मिलती हैं, अगर योजनाएं का लाभ अगर अच्छे से मिल पाए हमारे बीपीएल परिवारों को या फिर किसी भी जो गरीब परिवार से आते हैं, तो ये आप ये खुशी का माहौल देख सकते हो इनके चेहरे पे, तो सेटिस्फाइड इनको बोलते हैं, ठीक है। तो कंप्लेसेंट का जो राइट synonyms रहेगा वो सेटिस्फाइड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। देखिए थर्ड क्वेश्चन की बात करते हैं तो इंटरप्राइजिंग, इसका मतलब होता है उद्यमी या साहसी। तो देखिए ऑप्शन पे नज़र डालते हैं तो doing out a new experiment, एक नया प्रयोग करना, ठीक है। बी ऑप्शन की बात करें तो finding out new ways of doing things, चीज़ों को करने के नए तरीके खोजना, ठीक है। सी ऑप्शन की बात करें तो taking up a new job, एक नया काम लेना। डी ऑप्शन की बात करें तो ए न्यू वेंचर, एक नया उद्यम, ठीक है। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो राइट synonyms रहने वाला है दोस्तों वो बी ऑप्शन रहने वाला है। आप ये देख सकते हो B option, finding out new ways of doing things, चीज़ों को करने के नए तरीके खोजना। इंटरप्राइजिंग जो होता है दोस्तों वो उद्यमी साहसी होते हैं। उद्यमी आप समझते हो इंटरप्रेन्योर, ठीक है। ये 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 जो है दोस्तों वो चीज़ों को करने के नए तरीके ढूंढते रहते हैं। जो इंटरप्राइजिंग होते हैं, उद्यमी होते हैं, जो एडवेंचरस होते हैं, साहसी जो होते हैं, ठीक है, finding out new ways of doing things, ठीक है, ये उनके लिए है, ठीक है। आ, बात करते हैं दोस्तों कुछ synonyms की।
तो एंटरप्रेन्योर है, ठीक है, एंटरप्राइजिंग है, है ना, इंडस्ट्रियस है ना, इंडस्ट्रीज है, इंडस्ट्रियस, ये दो वर्ड्स एक ही साथ हैं, ठीक है, कोई बात नहीं। लेबरियस है दोस्तों और ये पुशिंग है। आ, कुछ एंटोनिम्स की बात कर ले तो अनइमेजिनेटिव है और फिकलेस है। और ये पिक्चराइज जो किया हुआ दोस्तों ये उद्यमी और एडवेंचरस जो साहसी हैं दोस्तों, इंटरप्राइजिंग, उनका एक पिक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं और थर्ड क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन की बात करते हैं तो ऑप्यूलेंट। ऑप्यूलेंट का मतलब होता है धनी या दौलतमंद, ठीक है। ऑप्शन पे नज़र डालते हैं तो हार्ड वर्किंग, इसका मतलब मेहनती होता है। कंफर्टेबल का मतलब आपको पता है आरामदायक, ठीक है। ऑब्सक्योर का मतलब होता है अस्पष्ट या अंधेरा, ऑब्सक्योर, ठीक है। रिच का मतलब होता है धनी या संपन्न, ओके। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इनमें से राइट ऑप्शन कौन सा रहने वाला है, ठीक है। तो डी ऑप्शन देख सकते हो रिच, जो दोस्तों ऑप्यूलेंट है वही तो रिच है, ठीक है। मतलब कि ऑप्यूलेंट का राइट सिनोनिम जो होगा दोस्तों वो रिच होगा, ठीक है, धनी संपन्न। आ, कुछ और सिनोनिम्स की बात कर लें तो रिच है, वेल्दी, अफ्लुएंट, मनिएड, मनिएड होता है दोस्तों, ठीक है, M O N E Y E D, ठीक है, मनिएड। ऑप्यूलेंट है, प्रॉपर्टीड, ठीक है। और कुछ एंटोनिम्स की बात कर लें तो स्टार्क है ना, स्पार्टन, रेस्टोरेंट और एसेटिक, ठीक है। ये सारे के सारे synonyms एंटोनिम्स थे ऑप्यूलेंट के, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं विदाउट लेट। देखिए फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं तो वेसरल। वेसरल का मतलब होता है आंत। आंत मतलब कि आप समझ सकते हो कि जैसे कि आप ये ब्रेन का ये पिक्चर देख सकते हो कि ब्रेन का पिक्चर है, तो इसमें बहुत सारे गट हैं, डीप डाउन है, ठीक है, डीप सीटेड हैं, ठीक है, डीप रूटेड हैं, ठीक है। तो ये, ये, ये देख सकते हो कि जो ब्रेन का पिक्चर है इसमें जो है दोस्तों पेरिएटल लोब है, प्री है, पोस्ट है, है ना, पेरिएटल लोब है। तो ये सारे के सारे मिल के जो बनते हैं दोस्तों वेसरल होते हैं, ठीक है। आ, कुछ मतलब इसमें जो है राइट सिनोनिम्स की बात करें दोस्तों तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप सेकंड ऑप्शन देखते हो बॉडीली। बॉडीली का मतलब होता है शारीरिक और क्लाउडी का मतलब होता है बादल, हेवनली का मतलब होता है स्वर्गीय, इंटेलिजेंट का मतलब होता है बुद्धिमान, आपको पता है, ठीक है। तो राइट जो सिनोनिम्स होगा दोस्तों वो second option, B option be right answer of this question bodily. Bodily का मतलब होता है शारीरिक। तो ये शारीरिक जो है फिगर आप आ, जो है ये जो है बॉडी पार्ट्स, कौन सा बॉडी पार्ट्स का है तो ये ब्रेन का है दोस्तों, ठीक है। तो शारीरिक बस यही है, वेसरल मतलब बॉडीली शारीरिक, ठीक है। कुछ सिनोनिम्स की बात करें तो इंस्टिंक्टिव है दोस्तों, ठीक है, इनेट है, इंस्टिंक्चुअल है, गट है, डीप डाउन है, ओके, डीप सीटेड है, डीप रूटेड है, इनवर्ड है, ओके। और इन टर्म्स की बात करें तो नॉन फिजिकल है ना, इनकॉर्पोरियल और नॉन मटेरियल, ठीक है। ये सारे के सारे synonyms और टर्म्स थे वेसल का। बात करते हैं दोस्तों कुछ आगे क्वेश्चन की, तो यहाँ पे डायरेक्शन है सिक्स टू एट क्वेश्चन में अपने को अब choose the word opposite, opposite word को हमने अपने को बताना है, that means जो है वो एंटोनिम्स बताना है, ठीक है, एंटोनिम्स अपने को बताना है।
पहला जो क्वेश्चन है दोस्तों वो ग्रैंडियोस। ग्रैंडियोस का मतलब होता है दिखावटी या भव्य। यहाँ पे पिक्चराइजेशन किया हुआ है, देख सकते हो भव्य शानदार, यहाँ पे आप देख सकते हो ना, ये पहाड़ी सुंदर वादियाँ जो आगे में है और इधर साइड में छोटे छोटे गांव बस्तियाँ हैं बसी हुई हैं, तो बहुत खूबसूरत दिख रहा है, ठीक है। तो ग्रैंडियोस इसका मतलब होता है दिखावटी या भव्य। बात करते हैं दोस्तों ऑप्शन पे नज़र डालते हैं तो ये ऑप्शन देख सकते हो रेटोरिकल, इसका मतलब होता है जोर शोर का या शब्दाडंबर, ठीक है। शब्दाडंबर आपने सुना होगा, हिंदी से आपने पढ़ा होगा, हिंदी जानते होगे तो आप समझ सकते हो जोर शोर का। अफेक्टेड मतलब होता है प्रभावित, ठीक है। अनप्रिटेंशियस इसका मतलब होता है सरल या सच्चा, ठीक है। ऑकवर्ड मतलब आपको पता है अटपटा उटपटांग, ठीक है, ऑकवर्ड। तो राइट राइट जो है एंटोनिम्स कौन सा रहने वाला है, ओके। तो सी ऑप्शन देख सकते हो अनप्रिटेंशियस, थर्ड ऑप्शन देख सकते हो ना, अनप्रिटेंशियस मतलब कि सरल या सच्चा। तो दोस्तों सी ऑप्शन में भी right answer of this question, grandiose का जो राइट एंटोनिम्स होगा दोस्तों वो अनप्रिटेंशियस हो जाएगा, ठीक है। आ, कुछ और सिनोनिम्स की बात कर लेते हैं ग्रैंडियोस का, तो ग्रैंड है, ठीक है, मैग्निफिसेंट है, ओके, इम्पोजिंग, ग्रैंडियोस, गुडली, इम्प्रेसिव, ठीक है, ये सारे के सारे जो है सिनोनिम्स थे। एंटोनिम्स की कुछ बात कर लेते हैं तो हम्बल, अनइम्प्रेसिव, ओके, ये जो थे ग्रैंडियोस के एंटोनिम्स, और सिनोनिम्स की बात करें तो ये ये थे, ठीक है। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की बढ़ते हैं और सेवन क्वेश्चन की ओर बात की बात करते हैं तो डिसजॉइंटेड। डिसजॉइंटेड इसका मतलब होता है असंबद्ध, मतलब कि अगर कोई ज्वाइंट है तो ज्वाइंटलेस, ठीक है। तो ये जो है डिसजॉइंट है, मतलब कहीं भी अगर ज्वाइंट होता है और वहाँ से क्रैक हो जाती है और टूट फूट जाती है तो दोस्तों उसको बोलते हैं डिसजॉइंटेड, ठीक है। आ, बात करते हैं ऑप्शन पर नज़र डालते हैं तो यूनाइटेड मतलब होता है एकीकृत या संयुक्त, ठीक है। कनेक्टेड मतलब होता है जुड़े हुए संबद्ध, सॉलिड का मतलब होता है ठोस या दृढ़, स्मूथ का मतलब होता है चिकना या शांत, ठीक है। तो राइट एंटोनिम्स की बात करते हैं तो दोस्तों बी ऑप्शन देख सकते हो कनेक्टेड, ठीक है। तो यहाँ पे आपको देखने से ही पता चल रहा होगा कि डिसजॉइंटेड जो है दोस्तों इसका जो राइट एंटोनिम्स हो जाएगा दोस्तों वो कनेक्टेड हो जाएगा, जुड़े हुए, मतलब कि असंबद्ध, टूटा हुआ और कनेक्टेड जुड़ा हुआ, ठीक है। तो राइट एंटोनिम्स हो गया। सिनोनिम्स की कुछ बात कर लेते हैं तो अनकनेक्टेड, ठीक है, डिसजॉइंटेड, डिस्कर्सिव, इरिलेवेंट, ठीक है, इनकोहेरेंट और डिसजंक्ट, ठीक है। बात करते हैं कुछ एंटोनिम्स की तो कनेक्टेड है, ज्वाइंटेड है, कोहेरेंट, कॉन्टिग्यूअस, ठीक है। ये सारे के सारे क्वेश्चंस जो है synonyms antonyms थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। बात करते हैं कोगेंट। कोगेंट का मतलब होता है दोस्तों ठोस या सबल, ओके, मतलब स्ट्रॉन्ग। बात करते हैं ऑप्शन की तो लॉजिकल, तर्कसंगत या तार्किक, ओके। वेटी, वेटिंग मतलब होता है प्रभावपूर्ण, ठीक है। और डिसवेसिव, डिसवेसिव, डिसवेसिव मतलब होता है हटाने वाला, और परसुएसिव इसका मतलब होता है प्रेरक। डिसवेसिव हटाने वाला और परसुएसिव प्रेरक, ठीक है। ये क्वेश्चंस थोड़ा वर्ड्स जो है वो आसान है आपको आ, याद करने को, ठीक है, रिमाइंड करने को। डिसवेसिव, परसुएसिव। तो देखिए इसका जो है राइट एंटोनिम्स जो है दोस्तों वो क्या रहने वाला है, सी ऑप्शन, डिसवेसिव।
सी ऑप्शन, सॉरी डिसुएसिव, ठीक है, इसका मतलब होता है हटाने वाला, ठीक है। देखिए बात करते हैं कि कोगेंट का मतलब होता है ठोस या सबल, ठीक है, और सी जो आप यहाँ पे देख सकते हो हटाने वाला, हटाने वाला इन द सेंस यहाँ कहने का ये मतलब है कि मान लो कि मैं किसी भी काम के लिए ठोस हूँ, सबल हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे पिक्चराइज किया हुआ है कि ये पिस्टन है, शायद पता नहीं क्या है, लेकिन इसमें जो है वो कनेक्टेड हैं एक दूसरे से, तो ये सबल हैं, ठोस हैं, आप समझ रहे हो। अगर इनको जो अलग अलग कर दिया जाए तो ये डिसुएसिव हो जाएगा, ठीक है। तो राइट एंटोनिम जो है दोस्तों डिसुएसिव, ठीक है। मेरा कहना क्या मतलब था आपने आप समझ गए होगा, ठीक है। बात करते हैं कुछ राइट सिनोनिम्स की, तो स्टॉटली है, ठीक है, emphatical, hot and strong, loosely made, powerfully made और स्थेनिक, ठीक है। कुछ एंटोनिम्स की बात कर लें तो वेग है, अनकन्विंसिंग है और मडल्ड है, ठीक है। चलिए ठीक है, तो ये क्वेश्चंस हो गए। नाइन्थ क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। दोस्तों कुछ डायरेक्शन है इसमें देख लेते हैं कि नाइन टू ट्वेल्व है, इस इस क्वेश्चन में अपने को बेस्ट एक्सप्रेस है, दैट में जो है सिनोनिम्स बताना है, ठीक है। जो एंटीसिपेट है दोस्तों ये क्वेश्चन में, तो एंटीसिपेट का हम लोग को सिनोनिम्स बताना है, ठीक है, बेस्ट एक्सप्रेस बताना है। इसका मतलब जो होता है पूर्वानुमान करना या पूर्वाभास जो होता है ना, जो मतलब पहले से जानता हूँ पूर्वानुमान, ठीक है, करना, एंटीसिपेट। बात करते हैं ऑप्शन की, तो प्री सपोज है जिसका मतलब होता है अनुमान करना, डाउट मतलब शक संदेह करना, कॉन्टेम्पलेट मतलब होता है विचार करना और असर्ट मतलब होता है दावा करना, ठीक है। तो इसमें से जो राइट आंसर रहने वाला दोस्तों वो, तो इसका जो राइट ऑप्शन रहने वाला दोस्तों वो ए ऑप्शन रहने वाला है प्री सपोज, ठीक है। प्री सपोज अनुमान करना, ठीक है। एंटीसिपेट का मतलब जो है, एंटीसिपेट का जो राइट सिनोनिम्स हो जाएगा दोस्तों वो अनुमान करना, प्री सपोज हो जाएगा, ठीक है। आ, कुछ राइट सिनोनिम्स की बात कर लें तो एक्सपेक्ट है, प्रिडिक्ट है, फोरकास्ट, फोर सी, प्रीसीड, ठीक है। एंटोनिम्स की बात कर लें तो be amazed, doubt, be surprised, be unready, ठीक है। ये सारे के सारे एंटीसिपेट के सिनोनिम्स और एंटोनिम्स थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बढ़ते हैं। तो दोस्तों हम लोग टेंथ क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों जो भी मेरे चैनल पर नए हैं वो लाइक शेयर सब्सक्राइब करेंगे दोस्तों, ठीक है। और अभी फिफ्थ क्वेश्चन और देखना है, फोर्थ क्वेश्चन और देखना है दोस्तों, क्योंकि फिफ्टीन क्वेश्चन है, टॉप फिफ्टीन क्वेश्चन, और ये आपको आप, आपके एग्जाम्स में यहाँ से क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेंगे दोस्तों, मैं आपको बता दूँ। टेंथ क्वेश्चन की बात करते हैं तो इमेंसिपेशन, इसका मतलब होता है दोस्तों मुक्ति या उद्धार करना, ठीक है। बात करते हैं ऑटोनॉमी की तो स्वायत्तता, सोवरेनिटी की बात करें तो संप्रभुता या आधिपत्य, फ्रीडम मतलब होता है आज़ादी या स्वतंत्रता, सोवर सोवर सर्विट्यूड इसका मतलब होता है भृतभावी या गुलामी, ठीक है। इसका जो राइट ऑप्शन रहने वाला दोस्तों वो ए ऑप्शन रहने वाला है, ऑटोनॉमी। ऑटोनॉमी का मतलब होता है स्वायत्तता, ठीक है। तो इमेंसिपेशन का जो राइट सिनोनिम्स होगा दोस्तों वो ऑटोनॉमी हो जाएगा, ठीक है। कुछ और सिनोनिम्स की बात कर ले तो डिस्चार्ज है ना, लिबरेशन, इमेंसिपेशन, रिलीज, डिलीवरेंस, ठीक है, और क्या है डिसएंगेजमेंट, ओके। और कुछ राइट एंटोनिम्स की बात कर ले तो इंस्लेवमेंट है और स्लेवरी, ठीक है। तो ये सारे के सारे इमेंसिपेशन के सिनोनिम्स और एंटोनिम्स थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन और बढ़ते हैं दोस्तों। वैसिलेट, वैसिलेट का मतलब होता है संदेह करना या हिच, हिचकना या हिलना, ठीक है, हिलना झूमना जिसको बोलते हैं। तो ऑप्शन की बात कर लेते हैं वेबर, रेलेगेट का मतलब होता है बाहर निकाल देना, सस्टेन का मतलब होता है बनाए रखना या झेलना, और चेस्टाइज का मतलब होता है दंड देना या सजा देना, ठीक है। अब राइट ऑप्शन की बात करें दोस्तों, राइट सिनोनिम्स की बात करें तो वेवर, वेवर जो है दोस्तों A option will be right answer of this question. Waver जो है दोस्तों इसका मतलब होता है डगमगाना या लहराना, और वैसिलेशन, वैसिलेट का ही मतलब होता है संदेह करना, हिचकिचाना या फिर हिलना झूमना, ठीक है। तो ये वेवर जो है वो राइट सिनोनिम्स हो जाएगा दोस्तों वैसिलेट का। कुछ और सिनोनिम्स की बात कर लें तो nibble, vacillate, okay, suspect, boggle, doubt, shake, oscillate, vague, ठीक है। कुछ एंटोनिम्स की बात कर लें तो रिसोल्यूट, रिसोल्यूट, ठीक है, एक ही वर्ड है जो सही है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। तो ट्वेल्थ क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, ठीक है। पोरस, इसका मतलब होता है झरझरा या छिद्रपूर्ण, ठीक है। हॉल जो होता है किसी भी चीज़ में तो उसको छिद्र या छिद्रपूर्ण आप समझ सकते हो, झरझरा। आ, बात करते हैं ऑप्शन की तो एडवेंचरस, जिसका मतलब होता है साहसिक, प्रीमेबल, इसका मतलब होता है प्रस्तावना या भूमिका, पंगेंट, इसका मतलब तीखा या खट्टा, मतलब कट्टू, तीखा या कट्टू आपने सुना होगा। कंक्रीट मतलब वो कंक्रीट होता है और ठोस होता है, ठीक है। राइट ऑप्शन की बात करें दोस्तों तो आप प्रीमेबल आप देख सकते हो प्रस्तावना या भूमिका, तो पोरस का जो राइट सिनोनिम्स होगा दोस्तों वो प्रीमेबल हो जाएगा। ओके, कुछ और सिनोनिम्स की बात कर लेते हैं तो मूसी है, है ना, poriferous, porous, spongy, perforated, okay. Antonyms की कुछ बात कर ले तो इम्प्रिएबल है, है ना, नॉन पोरस है और इम्परवियस है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बढ़ते हैं दोस्तों। ओके, थर्टीन क्वेश्चन देख लेते हैं, कुछ डायरेक्शन को पढ़ लेते हैं। थर्टीन टू फिफ्टीन क्वेश्चन में अपने को क्या करना है, choose the word opposite, that mean जो है एंटोनिम्स बताना है। सप्रेस, सप्रेस का मतलब होता है दबाना या रोकना, ठीक है। और ऑप्शन की बात कर लें तो रिवील है, इसका मतलब प्रकट करना, इंक्रीज का मतलब होता है वृद्धि करना, ओपन का मतलब खुला हुआ होना, एक्सप्लेन का मतलब आपको पता है एज you know that कि व्याख्या करना, ठीक है। तो देखिए इसमें जो राइट एंटोनिम्स की बात करें तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा सप्रेस का जो राइट एंटोनिम्स होगा दोस्तों वो रिवील हो जाएगा, ठीक है। रिवील का मतलब होता है प्रकट करना। देखिए सप्रेस मतलब होता है दबाना या रोकना, ठीक है, किसी भी चीज़ को किसी आ, होने ना देना, उसको रोकना या दबा के रखना, ठीक है। और लेकिन रिवील का मतलब होता है दोस्तों प्रकट करना, ओके। तो राइट एंटोनिम्स जो होगा दोस्तों रिवील हो जाएगा, ठीक है। कुछ और सिनोनिम्स की बात कर लें तो क्लैंप है, है ना, स्टीफल, डिप्रेस, प्रेस हो गया, कंप्रेस हो गया, सप्रेस हो गया, ठीक है। कुछ एंटोनिम्स की बात करें तो इंसाइट और इनकरेज हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं दोस्तों। तो एज यू नो दैट कि जो है पिक्चराइजेशन जो किया हुआ वो ब्यूटीफुल है, देख सकते हो आप, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। और जो क्वेश्चन है दोस्तों वोकल, वोकल का मतलब होता है स्वर या मौखिक, ओके। आप यहाँ पे देख सकते हो कि स्वर जो है मौखिक तरीके से स्वर निकाला जा रहा है, ठीक है। ऑप्शन की बात करते हैं तो वॉल्यूबल, इसका मतलब होता है बातूनी, कैल्म मतलब होता है, कैल्म का मतलब होता है शांत या स्थिरता, क्वाइट का मतलब होता है अत्यंत या पूर्णतया, साइलेंट का मतलब होता है मौन या खामोश, ठीक है। तो राइट एंटोनिम्स की बात करें, वोकल का जो राइट एंटोनिम्स होगा दोस्तों वो साइलेंट हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि वोकल मतलब होता है स्वर या मौखिक, ओके, साइलेंट का मतलब होता है मौन या खामोश, ठीक है। चलिए बात करते हैं कुछ राइट सिनोनिम्स की, तो नॉन क्रिपेटिव, ठीक है, spoken, vocal, oral, verbal, phonal. कुछ एंटोनिम्स की बात करें तो टैसिटर्न हो जाएगा दोस्तों, है ना, रेटिसेंट हो जाएगा, मोडेस्ट हो जाएगा, इंट्रोवर्टेड हो जाएगा, ठीक है। अ, बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन 15 क्वेश्चन की, तो क्वेश्चन बात करते हैं इंडिक्ट। इंडिक्ट की बात करें तो दोषी ठहराना या इल्ज़ाम लगाना, ठीक है। अब ऑप्शन की बात कर लें तो एक्यूज, जिसका मतलब होता है आरोप या दोष लगाना, एक्सोनरेट होगा, इसका मतलब होता है दोष मुक्त करना, ठीक है, और इनक्रिमिनेट का मतलब होता है दोषी ठहराना, इम्पीच का मतलब होता है संदेह करना या महाभियोग चलाना, ठीक है। देखिए इंडिक्टा, इंडिक्ट जो है दोस्तों इसका मतलब होता है दोषी ठहराना या इल्ज़ाम लगाना, ओके। तो इंडिक्ट का जो राइट एंटोनिम्स रहने वाला है दोस्तों वो मैं बता दूं, सेकेंड ऑप्शन देख सकते हो एक्सोनरेट। एक्सोनरेट का मतलब होता है दोषमुक्त करना। आपको यहाँ से देखने से ही लग रहा होगा कि आरोप लगाना एक्यूज का मतलब होता है, इंक्रिमिनेट का मतलब दोषी ठहराना, इम्पीच का मतलब होता है संदेह करना या महाभियोग चलाना। तो इसमें से ऑप्शन एक ही है जो अलग है, ठीक है, दोष मुक्त करना। तो ऐसे भी आप जो है ऑप्शन को लगा सकते हो अगर आपको जो है वो वर्ड के बारे में पता हो, मतलब वर्ड का मीनिंग पता हो, तो आप जो है synonyms antonyms को कवर कर सकते हो, ठीक है। इसलिए मैं क्या करता हूँ कि सारे ऑप्शन को जो है वो हिंदी में समझाने की कोशिश करता हूँ और उसका जो है वर्ड का मीनिंग मैं लिख के रखता हूँ, ठीक है, ताकि आपके लिए बेस्ट यूजफुल हो, ठीक है। देखिए इंडिक्ट का जो राइट एंटोनिम्स होगा दोस्तों वो एक्सोनरेट हो जाएगा, दोष मुक्त करना, ओके। बात करते हैं कुछ राइट synonyms की, तो इंक्रीमेंट हो गया, इम्पीच हो गया, इनकल्पेट हो गया, रिक्रिमिनेट हो गया, इंडिक्ट हो गया, डिनॉन्स हो गया, ठीक है। कुछ एंटोनिम्स की बात कर लें तो ब्लेम, ब्लेमलेस हो गया, ठीक है, क्लीन हैंडेड हो गया, क्लियर हो गया, गिल्टलेस हो गया, ठीक है, इनोसेंट हो गया, इरिप्रोचेबल, ठीक है। तो सारे के सारे जो थे दोस्तों इंडिक्ट के synonyms antonyms थे, ठीक है। सो आई होप फ्रेंड्स कि आपने बहुत कुछ गेन किया होगा हमारे सेशन से और बहुत एंजॉय भी किया होगा। तो मैं कोशिश करता हूं दोस्तों कि आपको इसी तरीके से टॉपिक वाइज जो है वो सिलेबस को कवर कराने की कोशिश करता हूं। और मेरे चैनल पे जो भी आ, जितने भी कॉम्पिटिटिव exams होते हैं गवर्नमेंट के दोस्तों, यहाँ पे जो है टॉपिक वाइज कवर की जाती है सारे सिलेबस को। तो आप जो है लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हो इस चैनल को, ठीक है दोस्तों, ताकि जो है आप तक जो है न्यू वीडियोस आप तक मिल सके। आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना दोस्तों, ठीक है। तो मिलते हैं इसी तरीके को 5000 सीरीज जो है क्वेश्चन को कंप्लीट करना है बहुत जल्द, तो इसके लिए आपको आपका सपोर्ट चाहिए। तो आप जो है इस वीडियोस को कंटिन्यू देखो और शेयर भी करो। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोज़ में, तब तक के लिए धन्यवाद।